First question, phosphate ion में फॉर्मल चार्ज हर एक ऑक्सीजन एटम पे, राइट, और साथ ही पी ओ का बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा। इसके लिए सबसे पहले हम इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, राइट। तो स्ट्रक्चर अगर आपको नहीं आता तो आपको सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर ही ड्रॉ करना सीखना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑक्साइड्स हैं और जिस पे सिंगल चार्ज और एक ऑक्साइड डबली बॉन्डेड है, राइट। अब आप देख सकते हैं कि फॉस्फेट ग्रुप है जिसमें कि फॉस्फोरस ने टोटल फाइव bonds बनाए हैं विद फोर ऑक्सीजन। तो यहाँ पर है five bonds with four oxygen means it should be one point two five, that is the bond order, right. So आपके पास जहाँ जहाँ वन पॉइंट टू फाइव मीन्स ये वन पॉइंट टू फाइव एंड ये वन पॉइंट टू फाइव, तो ये दोनों ऑप्शन सही हैं हमारे पास। लेकिन फॉर्मल चार्ज पूछा गया है हर एक ऑक्सीजन के ऊपर फॉर्मल चार्ज क्या होगा। तो जो माइनस थ्री यहाँ पे आपको चार्ज दिख रहा है, ये माइनस थ्री चार्ज किसी एक ऑक्सीजन पर नहीं, वो डिवाइडेड है इन चारों के ऊपर। तो डेफिनेटली जो पर ऑक्सीजन पड़ेगा चार्ज वो वन यूनिट से लेस पड़ेगा, मीन्स कि zero point seven five units, right. So इसका ऑप्शन होगा ए। इस क्वेश्चन में कोवेलेंट करेक्टर हमने बताना है। आप देख सकते हैं कि लिथियम है, बेरिलियम है, बोरॉन, कार्बन, और ये सभी लोग एक तरीके से एक सेम पीरियड के हैं, सेकंड पीरियड के हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं कि लिथियम ऑनवर्ड जैसे जैसे आप आगे मूव कर रहे हैं तो साइज इसका डिक्रीज होता जा रहा है, ऑलराइट। और साइज डिक्रीज होने के कारण जो कोवेलेंट करेक्टर है वो इंक्रीज होना चाहिए। तो बेसिकली ये लोग ऑलरेडी ऑर्डर में हैं, तो इसका ऑप्शन होगा सी, ओके। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, एक्सट्रीमली सिंपल। आपको पूछा गया कि इनमें से कौन सा जो है वो बॉन्डिंग कैपेसिटी जो है बेसिकली सही नहीं रिप्रेजेंट करता है। तो आप देख सकते हैं कि सभी का बिल्कुल परफेक्ट है, केवल कार्बन का यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्बन ने फाइव bonds बनाए हैं। So this is not the perfect answer. No, perfect answer तो है पर कार्बन का परफेक्ट बॉन्डिंग इसमें नहीं है। साथ ही आप देख सकते हैं कि जो दूसरा कार्बन है इसमें आपके पास केवल तीन ही bonds दिखा रहे हैं, ओके। इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि हाईएस्ट लैटिस एनर्जी किस पे होगी। तो हाईएस्ट लैटिस एनर्जी तब होती है जब बेसिकली केटायंस और एनायंस का साइज जो है वो नियरली इक्वल हो और बेसिकली उनमें चार्ज भी हाई हो। तो अगर आप देखें कि सभी अल्कली मेटल के फ्लोराइड्स हैं तो इनमें से आप देख सकते हैं कि फ्लोराइड में तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है, लेकिन अगर आप देखें सबसे स्मॉलेस्ट अल्कली मेटल कौन सा है तो सोडियम फ्लोराइड है और इसका आंसर भी सोडियम फ्लोराइड ही होगा। वेल, इनमें से किस मॉलिक्यूल्स का जो सेट है उनका डाइपोल मोमेंट जो है परफेक्टली ज़ीरो है, राइट। अब हमारे पास कुछ चीज़ें तो क्लियर है, जैसे कि बेरिलियम डाईफ्लोराइड का ज़ीरो होता है, वाटर का ज़ीरो नहीं होता है, अमोनिया का ज़ीरो नहीं होता, तो ए ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता। और सेकंड में आप देखेंगे कि यहाँ पे हाइड्रोजन फ्लोराइड भी मेंशन किया हुआ है, तो हाइड्रोजन फ्लोराइड का भी ज़ीरो नहीं होता, तो ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन, इसमें भी आप देखेंगे कि नाइट्रोजन ट्राईफ्लोराइड है, राइट, बेरिलियम है, वाटर है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। अब मेरे पास रह गया केवल डी ऑप्शन, तो D option is the correct option, okay.
Which are the following is the correct order of dipole moment, right. So यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन चारों में जो बोरोन ट्राइफ्लोराइड है इसका डाइपोल मोमेंट ज़ीरो है, सो ये सबसे बैक एंड पर होना चाहिए जो कि यहाँ पर गिवन है, राइट। और सिमिलरली वाटर सबसे टॉप होना चाहिए, तो वाटर भी इन दोनों में टॉप है। अब रह गया क्वेश्चन हमारे पास अमोनिया और एन एफ थ्री का। तो जैसा कि सभी को ये बात, अ, ऑब्वियसली पता होनी चाहिए कि एन एफ थ्री में जो इलेक्ट्रॉन, अ, डेंसिटी है वो दो अलग-अलग डायरेक्शन में पुल होती है, जिस वजह से एन एफ थ्री का जो डाइपोल मोमेंट है वो लेस होता है than ammonia. So the correct option is B. In fact N C E R T में इस चीज़ को बिल्कुल क्लियरली डिस्कस भी किया हुआ है। सिमिलरली इस क्वेश्चन में पूछा गया कि इसमें से किस केस में बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का होगा, तो केवल बोरोन ट्राइक्लोराइड है 120 का होगा, क्योंकि इसके अंदर sp2 hybridisation होता है। बोरोन के सभी नॉर्मल कंपाउंड्स में sp2 ही होता है, trigonal planar with angle of 120 degrees. इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो सही नहीं है। पहले केस में गिवन है कि जो वाटर का बॉन्ड एंगल है वो स्मॉलर है than the bond angle in ammonia, और ये बात सही है बिकॉज वाटर का 104.5 होता है और अमोनिया का 107 होता है। सिमिलरली जो मीथेन का बॉन्ड एंगल है यहाँ बताया गया मीथेन का लार्जर है देन अमोनिया, ऑब्वियसली मीथेन का 109 होता है और अमोनिया को तो जैसा हमने डिस्कस किया 107 का। सिमिलरली इस केस में आपको पूछा बॉन्ड एंगल अमोनिया और इस केस में राइट <clears throat> यहाँ पे पूछा गया all are greater than 90 degrees angle, तो ये बात ऑब्वियसली सही है क्योंकि सभी का एंगल 90 से ज़्यादा। अब रह गया फोर्थ पार्ट, तो फोर्थ पार्ट ऑब्वियसली इसमें से गलत हो जाएगा और यहाँ लिखा हुआ है कि bond angle in water is basically larger than methane, which is not possible. Well, इस क्वेश्चन में पूछा मैक्सिमम डाइपोल मोमेंट किसका हो गया, तो कार्बन डाइऑक्साइड लीनियर है, जीरो है, मीथेन सिमिलर है, बराबर है। अमोनिया और एन एफ थ्री में नेट कंपैरिजन है, तो आपको पता है कि अमोनिया का हायर होता है dipole moment than N F three. इस क्वेश्चन में आपको इंक्रीजिंग बॉन्ड लेंथ बताना है C H C O C C and C double bond O. तो कुछ चीज़ें तो बिल्कुल प्रैक्टिकली क्लियर है कि जो सी डबल बॉन्ड सी है वो सी सी बॉन्ड से स्मॉलर होगा, so it should be at the back. और इसके बाद आप देखेंगे कि जो सिंगल बॉन्ड वाला है, क्योंकि यहाँ पर sp2 हाइब्रिडाइज हो जाएगा तो इसके कारण से इसका साइज जो है वो छोटा हो जाएगा बॉन्ड का। तो सबसे छोटा बॉन्ड जो होगा वो सी एच का होना चाहिए और इसके बाद फिर ये होना चाहिए। अब रहेगी बात हमारे पास कार्बन और oxygen and then carbon carbon की, तो इसमें से कार्बन कार्बन की लार्जेस्ट होती है, राइट, बिकॉज ऑक्सीजन का साइज, आ, स्मॉलर होता है कार्बन से, मोर ओवर ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये बॉन्ड थोड़ा शॉर्ट होगा इसके सिंगल बॉन्ड से। ओके, सो इसका बेसिकली ऑप्शन भी ए ही करेक्ट है। इस रेजोनेंस में आपको बताना है कि इनमें से लोवेस्ट एनर्जी सल्फर ट्राइऑक्साइड के लिए कौन सा बेस्ट प्रेफर्ड स्ट्रक्चर होगा। तो वेल, इसका सबसे सही ऑप्शन है डी, और इसका रीज़न है बिकॉज अगर आपको लोवेस्ट एनर्जी सेलेक्ट करना है तो आपको ये देखना है कि किसने सबसे ज़्यादा bonds बनाए हैं, तो वो केवल इसी केस में मैक्सिमम नंबर ऑफ bonds बन रहे हैं। वेल, बॉन्ड बनने से एनर्जी लोअर हो जाती है और स्टेबलाइजेशन बढ़ जाती है। हाँ, इसमें एक चीज़ ज़रूर नोटिस करने वाली है कि आप ये ज़रूर देख लें कि सल्फर अपनी लिमिट से ज़्यादा बॉन्ड ना बना सके। तो सल्फर ने यहाँ पे 6 bonds बनाए which is in the limit of sulphur, so this is the correct option.
वेल, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, आपको इंक्रीजिंग बताना है बॉन्ड एंगल्स के लिए ट्राइटॉमिक में। वेल, इंक्रीजिंग का सिंपल लॉजिक ये है कि जिसके पास ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, राइट, उसका बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा और जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स रिड्यूस हो जाएंगे उनका बॉन्ड एंगल ज़्यादा हो जाएगा, राइट। तो इलेक्ट्रॉन रिड्यूस है केवल पॉजिटिव वाले में और नेगेटिव वाले में इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीज्ड हैं, तो इसका लोवेस्ट होगा, इसका हाईएस्ट होगा। सो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा डी। ओके ओके, इस क्वेश्चन में आपको बॉन्ड ऑर्डर बताना है, सी ओ का bond length carbon monoxide, carbonate और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए। तो जैसे कि हमें पता है कार्बन मोनोऑक्साइड में बेसिकली ट्रिपल बॉन्डिंग होती है और कार्बोनेट में यदि आप देखेंगे तो आपके पास यहाँ पर इस तरीके की बॉन्डिंग हो जाती है, राइट, यानी कि यहाँ पे फोर बाय थ्री आ जाता है, four bond with three atom means it should be one point three three. और जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसमें आपको पता है कि सी डबल बॉन्ड सी होता है और ओ होता है। तो आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो bonds हैं वो बेसिकली, अ, वन पॉइंट थ्री थ्री, इसमें से नंबर कम है, सबसे ज़्यादा bonds है कार्बन मोनोऑक्साइड में, उसके बाद फिर कार्बोनेट है, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड आता है, राइट। सो इस कंडीशन में हमारे पास जो एक्चुअल जो ऑर्डर बनना चाहिए, राइट, वो अगर आप बॉन्ड ऑर्डर के बिहाफ पे देखोगे तो आपको यही समझ में आएगा कि सबसे छोटा जो है इसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड होना चाहिए क्योंकि इसमें ट्रिपल बॉन्डिंग है, और इसके बाद फिर कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, राइट, क्योंकि इसमें डबल बॉन्डिंग है, और उसके बाद फिर आपके पास कार्बोनेट होना चाहिए, राइट, क्योंकि इसके अंदर और भी बॉन्ड ऑर्डर कम हो गया। तो इसके भी यहाँ पे हमारा सबसे सही ऑप्शन होगा केवल सी। अब ये देखिए, ये क्वेश्चन अभी हमने पीछे कई बार डिस्कस किया हुआ है। अमोनिया का डाइपोल मोमेंट 1.5 डिबाई है और नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड का बहुत कम है 0.2 डिबाई, और इसका रीज़न पूछा गया कि रीज़न क्या है। तो रीज़न मैंने अभी ऊपर बताया हुआ है कि जो एन एफ थ्री है इसमें जो, अ, डायरेक्शंस हैं वो दोनों अपोजिट होती हैं। तो ऐसा आपको कहीं पे शब्द देखना है कि अपोजिट डायरेक्शन आपके पास कहाँ पर है। सो इसका ऑप्शन हो गया सी, राइट। सो आप सी नोटिस कर सकते हैं कि सी के केस में ऐसा लिखा हुआ है कि जो डाइपोल्स हैं वो अपोजिट डायरेक्शंस में होते हैं। ओके, सिमिलरली इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो करेक्ट ऑर्डर है बॉन्ड लेंथ का वो किस तरीके से आएगा। अब ये चीज़ फिर से रिलेट हो जाएगा बॉन्ड ऑर्डर के साथ। यहाँ पे मैं बता दूंगा कि जो ओजोन है इसका 1.5 है और परऑक्साइड में सिंगल बॉन्ड है और ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड है। तो जिसका बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होना चाहिए वो परऑक्साइड होना चाहिए और जिसका लीस्ट होना चाहिए वो ऑक्सीजन होना चाहिए। So the answer should be D. Okay, अब इस केस में आपको बताना है कि कोवलेंट करेक्टर का सही ऑर्डर क्या है। अब ये यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर ही गिवन है, तो बस आपको ये बताना है कि लिथियम है, सोडियम है, बेरिलियम है, इसमें से जिसका साइज सबसे छोटा होगा वो ज़्यादा कोवलेंट है, बिगर वाला कम कोवलेंट है। So beryllium should be on the top and sodium on the least. तो आप देख सकते हैं कि इसका आंसर केवल सी ही होगा, राइट।
इस क्वेश्चन में पूछा गया कि किसके पास परमानेंट डाइपोल है। वेल, परमानेंट डाइपोल का यहाँ पे कोई खास मीनिंग नहीं निकल रहा। परमानेंट डाइपोल का मतलब बेसिकली अगर इसको काट दिया जाए और ये बन जाता है which would have a dipole moment, right. So इसका जो सबसे सही करेक्ट ऑप्शन होगा वो केवल सल्फर टेट्राफ्लोराइड है, क्योंकि सल्फर का जो, अ, टेट्राफ्लोराइड का जो ये कंपाउंड बन रहा है इसका जो स्ट्रक्चर है that structure is basically see saw structure, और इसका टेट्राहेड्रल है, इसका स्क्वायर प्लेनर है, राइट, और ये है गया triangular by, uh, triangular planar, right, triangular planar. तो इन सभी का जीरो डाइपोल है, केवल एस एफ फोर का ही इसमें डाइपोल होगा। वेल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, वाटर इज डाइपोलर और बेरिलियम डाइफ्लोराइड इज नॉट, because ये एक लीनियर शेप में है और ये बेंट शेप में है। ओके, तो अगर हम देखें यहाँ पे ये बात लिखा हुआ है कि water is angular and beryllium difluoride is linear, that is the D answer is the right answer. फिर सेम क्वेश्चन है, इनमें से किसके पास जो है डाइपोल नहीं है, right, does not possess dipole. तो डाइपोल केवल उसी के पास नहीं होगा जो लोग बिल्कुल सिमिलर होंगे या प्लेनर होंगे, right. So for example, uh, which does not have dipole, तो एक कार्बन डाइसल्फाइड है, इसके पास डाइपोल नहीं होता है। Okay, so because carbon disulphide एक लीनियर मॉलिक्यूल है just like carbon dioxide, so carbon disulphide does not have dipole. तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि अगर इसका डाइपोल ज़ीरो है तो क्या सल्फर ट्राइऑक्साइड का ज़ीरो होना चाहिए? वेल, तो इसका आंसर है कि इसका भी ज़ीरो होता है, ये भी, आ, ट्रायंगुलर प्लेनर होता है, sp2 hybridise है तो इसका भी ज़ीरो होता है। तो हमारा इसमें ऑप्शन है A along with the B. Well, इस टेबल में आपके पास गिवन है, यहाँ पर सी का ए से bond C B C C and C D अलग अलग दे रखे हैं, और यहाँ पर C does not stand for carbon, ये जस्ट एक एलिमेंट है like A B C and D, यहाँ पर फोर एलिमेंट्स हैं और ये सभी की डिसोसिएशन वैल्यूज यहाँ पे गिवन है। ओके, और क्वेश्चन ये है कि इनमें से किस एलिमेंट का जो एटम है वो स्मॉलेस्ट होगा, यानी कि यहाँ पर बात एटम के साइज़ की की गई है। अब देखिए जिसका एटॉमिक साइज़ जो है वो छोटा होगा उसके बेसिकली बॉन्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा होनी चाहिए। ओके, तो अगर आप ध्यान से देखें तो आप समझ सकते हैं कि इसमें जो कार्बन का या सॉरी नॉट कार्बन, सी के जो बॉन्ड डी है इसकी आप एनर्जी देख सकते हैं फोर एटी फाइव है। इसका मतलब जो डी है that should be with smallest size, और इसलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, राइट, जिसमें कि डी ऑप्शन है। यहाँ पर ये बात ध्यान रखने वाली है कि अक्सर ऐसा हो जाता है कि यहाँ पे आपको ऑप्शन बी दे रखा है लेकिन आपका इसमें करेक्ट ऑप्शन डी आया है, डी ये वाला डी और इस डी में फ़र्क है, तो आप यहाँ पे अक्सर ये, अ, साइकोलॉजिकल मिस्टेक कर जाते हैं कि आप डी के चक्कर में इस डी को एक टिक कर जाते हैं, राइट, थोड़ा ध्यान रखना इस चीज़ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड किसके बीच में होगा, सीजियम फ्लोराइड का होगा, सोडियम क्लोराइड का होगा, या फिर दोनों का होगा, या फिर किसी एक का होगा। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि इस पिक्चर में स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड का मतलब यहाँ पर आयनिक बॉन्ड का है, मोर आयनिक कौन है तो वो केवल सीजियम फ्लोराइड होगा।
वेल, इस क्वेश्चन में पूछा गया मोस्ट पोलर कौन होगा, तो मोस्ट पोलर वही होगा जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा होगा। और अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें से जो, अ, फ्लोरीन है वो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है और क्लोरीन इसमें से लीस्ट है, लेकिन आपके पास फ्लोरीन का बॉन्ड क्लोरीन से तो नहीं है बट नाइट्रोजन से है जो कि सेकेंड है। सो इसका ऑप्शन होगा N bond F. Very important question, chlorine trifluoride, right. इसमें लोन पेयर पूछा गया इलेक्ट्रॉन के क्लोरीन के ऊपर क्या है, तो आप देख सकते हैं कि इसका जो शेप है बेसिकली वो टी शेप होता है, और वो टी शेप इसलिए होता है क्योंकि जो दो लोन पेयर्स हैं क्लोरीन के ऊपर वो होते हैं एक इक्वेटोरियल प्लेन में। तो यहाँ पर क्वेश्चन यही है कि number of lone pairs on this central chlorine atom, so it is basically 2। Well, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, 2016 में पूछा गया है। करेक्ट ऑर्डर पूछा गया है, आपको बताना है कि रिपल्शन का ऑर्डर है या किसका ऑर्डर है। इसमें यहाँ ये नहीं बताया किस बात का ऑर्डर है, तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि करेक्ट रिपल्शन ऑर्डर होना चाहिए, it should be correct repulsion order. तो सबसे ज़्यादा रिपल्शन इसमें आपके किस किस के बीच में होती है, तो सबसे ज़्यादा होता है लोन पेयर और उस सबसे कम होता है बॉन्ड पेयर के बीच में, राइट। तो इसका सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा C, lone pair lone pair and bond pair bond pair at the least. Which of the following species contain 3 bond pair, right. तो 3 बॉन्ड पेयर होना चाहिए, एक लोन पेयर होना चाहिए अराउंड द सेंट्रल। तो मुझे लगता है इसमें केवल, आ, नाइट्रोजन फैमिली बिलोंग करती है और इस केस में P C L five is the right answer because phosphorus has 5 electron in its last shell. Out of those 5, 3 तो इस क्लोरीन के साथ बॉन्डेड हो जाएंगे और एक जो पेयर होगा वो होगा आपका सिंगल बॉन्ड पेयर और single, uh, lone pair, 3 bond pairs. Okay, which of the following statement is not correct. अब थोड़ा ध्यान रखना, नॉट यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको गिवन है multiple bonds are always shorter than the corresponding single bond, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल जो लुईस एसिड बन सकते हैं, ये भी बात सही है। Canonical structures have no real existence, ये बात भी सही है। तो अगर तीन स्टेटमेंट्स अगर आपके पास सही है तो ऑब्वियसली चौथी स्टेटमेंट गलत होगी। और आप देख सकते हैं चौथी स्टेटमेंट ये है कि अगर ए बी फाइव है तो यहाँ बताया हुआ है कि वो स्क्वायर पिरामिडल होगी, नहीं वो स्क्वायर पिरामिडल नहीं होगी, वो ट्रायंगुलर बाई पिरामिडल होगी, just like P C L five. Well, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनमें से कौन है जो सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड के साथ में आइसोस्ट्रक्चरल नहीं है। मीन्स, अगर सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड देखें तो ये टेट्राहीड्रल है, तो इनमें से कौन है जो टेट्राहीड्रल नहीं है, राइट। तो ये सभी लोग टेट्राहीड्रल हैं, केवल एस सी एल फोर नहीं है, और एस सी एल फोर बिल्कुल एस एफ फोर के तरीके से सी सॉ शेप बनाएगा, राइट। सो इसलिए ये है केवल जो इसके साथ आइसोस्ट्रक्चरल नहीं है।